नमस्कार दोस्तों, plumber dost में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे CPVC fitting ke naam और उनके काम, कौन कौन सा यूज कहाँ कहाँ आता है। तो गाइस वीडियो चालू करते हैं। तो गाइस वीडियो चालू करने से पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो आपको पता चले। तो गाइस आज हम बात करेंगे CPVC सामानों के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं पाइप के बारे में। तो CPVC pipe जो ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस से एटी टू डिग्री सेल्सियस तक पानी ग्रह सहन कर सकता है, मतलब हॉट है, हॉट एंड कोल्ड दोनों पानी के लिए सूटेबल है। तो CPVC fitting सारी नहीं इसीलिए सूटेबल है हॉट एंड कोल्ड के लिए, इसीलिए CPVC fitting को गर्म पानी की फिटिंग भी बोला जाता है और ठंडे पानी की। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे Elbow की। ये है हमारा Elbow, 90 डिग्री Elbow कहा जाता है इसे। जहाँ पर भी आपको 90 डिग्री दीवार का कोना होता है वहाँ हम दो पाइपों को जॉइंट करने के लिए इसका उपयोग लिया जाता है। तो गाइस जहाँ पर भी आपको लगे बैंड की ज़रूरत है तो इस चीज़ को वहाँ उपयोग किया जाता है। और पौन इंच की साइज है, स्टैंडर्ड साइज CPVC पौन इंच से स्टार्ट होता है और दो इंची तक जाता है। तो गाइस ये है Elbow हमारा, इसको बैंड भी बोला जाता है। और ये गाइस हमारी आते हैं अगली चीज़ टी, इसको टी बोला जाता है। और ये पौन इंची से साइज से दो इंची साइज तक अवेलेबल होती है। जहाँ आपको तीन लाइन बिछानी एक साथ, एक तो सीधी लाइन और आपको एक लाइन निकालनी है उससे, तो उस चीज़ में ये टी का उपयोग लिया जाता है, क्योंकि दो पाइप एक साइड निकल जाएंगे और एक पाइप आप उससे एक्स्ट्रा निकाल सकते हो। तो इस प्रकार आप टी का उपयोग ले सकते हो। तो गाइस अगला उपयोग आइटम है हमारा सॉकेट। तो ये हमारा सॉकेट है, पौन इंच साइज से दो इंच साइज तक अवेलेबल होता है ये भी। और इसका उपयोग पाइप जॉइंट करने के लिए किया जाता है। एक पाइप इधर से जॉइंट करोगे, एक पाइप इधर से जॉइंट करोगे तो आप आराम से दो पाइप को लंबा कर सकते हो जॉइंट के। इसको जॉइंटर भी बोला जाता है, इसको Coupler भी बोला जाता है। और ये हमारी एक पौन की Rudesar Tee, मतलब एक पौन की टी भी बोल सकते हो और Rudesar Tee भी बोल सकते हो उसको। तो ये भी काफ़ी डिफरेंट साइज़ में अवेलेबल होती है, जहाँ आपको एक इंच पाइप लाइन जा रही है और वहाँ आपको पौन इंच लाइन निकालनी है तो उस जगह से एक पौन की टी का ज़रूरत पड़ती है। तो ये भी टी आती है। और ये हमारा एक पौन का रूडिसर सॉकेट, रूडिसर बोला जा सकता है या एक पौन का सॉकेट, क्योंकि रूडिसर भी बोला जाता है। जहाँ आपको एक लाइन एक इंची की उससे छोटी करनी है पौन इंची में, या पौन इंची की लाइन को एक इंची में करनी है, इसका उपयोग वहाँ किया जाता है। तो गाइस अगला हमारी चीज़ है बुश, रूडिसर बुश बोला जाता है इसको। बुश इसलिए काम आता है जहाँ आपको वही जो एक पौन का सॉकेट काम करता है वही चीज़ बुश काम करता है, क्योंकि इसमें डायरेक्ट पाइप चला जाता है एक तरफ से और एक तरफ से सॉकेट लग जाता है। इधर पौन इंची का पाइप लग जाएगा और ऊपर की तरफ यहाँ सॉकेट हो तो आप डायरेक्ट एक पौन का इसको कर सकते हो। तो गाइस ये और इसी प्रकार ये सवा एक का बुश है, इसमें भी आपको काफ़ी डिफरेंट साइज़ के साइज़ देखने को मिल जाएगी, दो इंची तक के बुश। और हमारा अगला प्रोडक्ट है ब्रास एम टी। ये पूना था कि Brass MTA से ब्रास थ्रेड रहते तो थोड़ी काफ़ी महंगी आती है। ये भी दो इंच तक ब्रास में अवेलेबल होती है, और इसलिए इसको Brass MTA इसलिए होता है, बोला जाता है क्योंकि ये मेल थ्रेड होती है, जो मेल होता है ऊपर की तरफ इस पर थ्रेड रहता है, और ये हमारे उपयोग ली जाती है सबसे ज़्यादा two way diverter, three way diverter में उपयोग लिए जाती है कंसील्ड वाल में। ये हमारा अगला प्रोडक्ट एफ टी, मतलब female thread, female brass thread, मतलब Brass FTA है, जहां आपको पॉइंट देने में काम दिया जाता है। अगर आपको सीधा दीवार में पॉइंट देना हो, दीवार से पाइप आ रहा हो, तो आप अच्छे से पॉइंट दे सकते हो। ये आप समझ सकते हो मेल फीमेल, जैसे मेल के बाहर होती है और फीमेल के अंदर थ्रेड होती है, उसी प्रकार ये इनका नाम फीमेल एफ टी और मेल एफ टी इसी टाइप से इनका नाम है। उसके बाद आता है हमारी ब्रास टी, जहाँ आपको एक पाइप जा रहा हो वहाँ किसी बीच में पॉइंट देना हो तो आप अच्छे से इसी ब्रास टी का उपयोग लेके आप वहाँ पॉइंट दे सकते हो। इससे पौन आता है कि ब्रास टी बोला जाता है। CPVC में स्टैंडर्ड साइज पौन इंची आधा इंची आती है, लेकिन वो अवेलेबल नहीं होती है क्योंकि काफ़ी छोटा पाइप हो जाता है। उसके बाद आता है हमारा ब्रास Elbow. इसका उपयोग सबसे ज़्यादा यूज में लिया जाता है पॉइंट देने में, एम टी एफ टी सबसे ज़्यादा पॉइंट इसी का उपयोग में लिया जाता है, क्योंकि ब्रास Elbow जहाँ पर भी आपको पॉइंट देना हो एंडिंग होता है, वो ज़्यादातर चांस में एंड होता है, तो जहाँ पर भी ऊपर से लाइन आ रही हो नीचे से लाइन आ रही हो तो आप अच्छे से पॉइंट दे सकते हो। साइड से लाइन आ रही हो दोनों साइडों से तो आप अच्छे से 90 डिग्री पे पॉइंट मिल जाता है, जो सबसे इसकी अच्छी बात है, क्योंकि ब्रास Elbow सबसे ज़्यादा यूज होता है। अगर आप फिटिंग करवाते हो तो ब्रास Elbow काफ़ी ज़्यादा यूज होते हैं पॉइंटों के लिए। उसके बाद आती है हमारी ये पौन बाई पौन की पीवीसी थ्रेड एफटी। ये पीवीसी थ्रेड एफटी होती है और ये, ये पौन आधा की, ये पौन बाई पौन की दोनों ही है। जहाँ आपको किस जगह आपको अगर डाइवेटर में पौन बाई पौन की साइज होती है तो वहाँ पौन इंची ब्रास सिंपल एफटी का उपयोग ले सकते हो, और वहीं Brass FTA का भी एमटी का भी उपयोग ले सकते हो, क्योंकि ब्रास थोड़ा महंगा पड़ता है, पीवीसी थोड़ा सस्ता पड़ता है, इसलिए पीवीसी थ्रेड भी एमटी एफटी मनाया जाता है। जिस प्रकार ये एमटी उसी प्रकार हमारी एफटी है, ये पीवीसी थ्रेड है और ये ब्रास थ्रेड है। उसी प्रकार आप देख सकते हो पीवीसी थ्रेड प्राइस में आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिल जाता है। पीवीसी काफ़ी सस्ती आती है और ब्रास काफ़ी महंगी आती है क्योंकि इसके अंदर ब्रास का उपयोग लिया जाता है। तो अगला प्रोडक्ट है हमारा हैंड कैप। इसका उपयोग जहाँ पर भी आपको पानी की लाइन एंडिंग हो रही है और वहाँ आपको बंद करना हो या आगे कभी भविष्य में ले जाना हो तो आप वहाँ हैंड कैप लगा के उसे बंद कर सकते हो, या कहीं पानी बह रहा हो तो आप इसे पाइप के द्वारा तो आप इसे डायरेक्ट ही बंद कर सकते हो। सबसे बढ़िया बात ना आपको इसमें चूड़ी का उपयोग देखने को मिलेगा, डायरेक्ट आप लगाओगे और बंद हो जाएगा। तो गाइस अगला प्रोडक्ट है हमारा पौन बाई पौन की Brass MTA. ये भी उसी की तरह है क्योंकि पौन बाई पौन में पीवीसी थ्रेड आती है, एक ब्रास थ्रेड आती है। ब्रास थ्रेड थोड़ी महंगी आती है जो डाइवेटर में यूज लिया जाता है। पौन इंची भी ले सकते हो और आधा इंची भी ले सकते हो, जैसा आपका डाइवेटर हो जिस साइज का उस प्रकार। और अगला प्रोडक्ट है हमारा Union. Union का उपयोग सबसे ज़्यादा वहाँ लिया जाता है जहाँ आपको पता है भविष्य में यहाँ अपन कुछ भी ख़राब हो जाता हो तो उसको खोल के अपन वापस फिटिंग करना होता है। जैसे मोटर के यहाँ अगर आप पाइप फिक्स करते हो तो बाद में क्या पता कभी मोटर ख़राब हो जाए तो आपको उसको खोलनी पड़ती है। उस जगह आप Union का उपयोग काफ़ी आसानी से ले सकते हो और आसानी से आप Union खोल के उसको बिना किसी काट पाइप को काटे बिना आप आसानी से Union को खोल सकते हो। दोनों तरफ अगर पाइप लगाओ और आपको Union खोलना मतलब पाइप बीच में से खोलना हो तो उस जगह हमारा Union का उपयोग होता है। देख सकते हो आप जैसे दोनों तरफ मेरे पाइप लग रहा है और मैंने Union को खोल सकता हूँ तो पाइप को भी कुछ समस्या नहीं होगी और पाइप को काटना भी नहीं पड़ेगा और सॉकेट भी नहीं लगेगा, इसलिए Union का उपयोग किया हो जाता है। तो हमारा अगला प्रोडक्ट होता है ball valve. PVC CPVC ball valve बोला जाता है। ये CPVC ball valve जहाँ पर भी आपको पानी को चालू बंद करना पड़ता है टाइम के टाइम के अनुसार, तो उस प्रकार आप पीवीसी बॉल वाल का उपयोग ले सकते हो CPVC. और इसकी पौन इंची साइज़ से दो इंची साइज़ तक अवेलेबल होते हैं। ये भी ये CPVC PVC से थोड़ा महंगा आता है क्योंकि थोड़ा क्वालिटी हैवी आती है। ब्रांडिंग के साथ लाओगे उतना ही जितना हैवी पड़ता जाएगा। इसी के साथ आता है अगला प्रोडक्ट एस बैंड। इसको 45 डिग्री बैंड भी बोला जाता है, जो पौन इंच साइज़ से लेके ये भी सभी साइज़ में अवेलेबल होता है। तो गाइस ये देख सकते हो पौन इंची 45 डिग्री बैंड, जहाँ आपको 45 बैंड देना हो, अगर आपको लग रहा है कि 90 डिग्री बैंड से हमारा पाइप नहीं जा रहा है तो आप वहाँ 45 डिग्री वाला बैंड लगा के आप आसानी से पाइप को आगे ले जा सकते हो। हमारा अगला प्रोडक्ट है स्टेप ओवर बैंड है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको हम बाईपास भी बोलते कुछ लोग और कुछ बोल लोग इसको स्टेप ओवर बैंड इसका मेन नाम है, लेकिन इसको बाईपास इसलिए बोला जाता है क्योंकि जहाँ एक पाइप लग रहा हो पहले, अगर आपको ऊपर से पाइप निकालना हो तो आपको लगेगा कि यार ऊपर से पाइप थोड़ा ऊपर हो जाएगा, तो आपको ये बाईपास का उपयोग करके आप आसानी से ये देख सकते हो। आपको हाइट भी ज़्यादा कुछ नहीं होगा और आसानी से ऊपर से पाइप चला जाएगा, क्योंकि उस पाइप को आपको हटाना पॉसिबल नहीं है, तो उस जगह आप इस बाईपास का उपयोग ले सकते हो स्टेप ओवर बैंड का, क्योंकि काफ़ी जगह काम आता है ये चीज़। तो हमारा अगला प्रोडक्ट है आयल मैन मिक्सचर। इसके लिए मैं पर्सनली इसका एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, इसका उपयोग क्या होता है। आपको ये जो PVC pipe जो बीच में लग रहा है ये किसी काम का नहीं है, ये आधा इंची का पाइप, इसको केवल डिस्टेंस के अनुसार, क्योंकि छः इंची की जगह होती है एल बैंड मिक्सचर, जो बाद में अपन ब्रास का टूटी मिक्सर लगाते हैं वॉल मिक्सचर, तो उस जगह ये काम आता है। ये दोनों ब्रास Elbow है, नीचे हॉट एंड कोल्ड वाटर के लिए, ऊपर शावर के लिए पानी जाता है। इस प्रकार ये दीवार में लग जाता है और बाद में हिलता भी नहीं है, इसलिए इसका उपयोग लिया जाता है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी बैंड हिल जाए तो बाकी प्रॉब्लम आ जाती है। उसके बाद ये सारी साइज़ आती है एक इंच में, जैसे ये एक इंच से दो इंच तक में आपके लिए प्राइस लिस्ट भी मैं अगली कोई वीडियो में लाऊंगा जिसमें एक पौन इंच से लेकर दो इंच तक सारी प्राइस लिस्ट अवेलेबल हो। तो गाइस अगला प्रोडक्ट है हमारा सोलवेंट। सोलवेंट और टंकी निपल की बात करें तो पहले टंकी निपल की बात कर लेते हैं। तो टंकी निपल काफ़ी महत्वपूर्ण उपयोग में लिया जाता है, जिसको टंकी जॉइंटर भी बोला जाता है। इसकी साइज़ एक इंच से अवेलेबल लेके दो इंच तक अवेलेबल होती है। CPVC के अंदर सभी ब्रांड में मिल जाएगा आपको। इसको आपको खोल के आसानी से आप टंकी के अंदर से इसको कर सकते हो, जिससे कि आपकी टंकी निप्पल लीकेज ना हो। उसके लिए आपको इसमें वाइसर भी दिए जाते हैं, दो वाइसर आते हैं, एक वाइसर बाहर लग जाता है, एक वाइसर अंदर लग जाता है। आपको टंकी फिटिंग भी ज़रूर आने वाले समय में वीडियो में मैं लाऊंगा कि जो ओवरहेड टैंक है उसका उपयोग, मतलब उसको इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं। तो गाइस ये है हमारा टैंक निप्पल। तो आप देख के समझ गए होंगे, अगर, अगर आप plumber होंगे तो आपका टैंक निप्पल अच्छे से जान जाएंगे, और अगर आप plumber नहीं है तो आप इन सारे सामानों के नाम और काम आप सोच सकते हैं। और उसके बाद है हमारा महत्वपूर्ण चीज़, इन सामानों को चिपकाने का जो सॉल्यूशन आता है, सॉल्वेंट बोला जाता है इसको। CPVC सॉल्वेंट एक अलग-अलग ब्रांड में अवेलेबल होती है, सभी ब्रांडों में सभी तरह की अवेलेबल होती है, लेकिन आप जितना अच्छा उपयोग लगे, ये येलो कलर का आता है। देखिए मटेरियल, पूरा मटेरियल मैं आपको खोल के बताता हूँ। ये येलो कलर का आता है, हल्का गाढ़ा भी रहना चाहिए, हल्का ढीला भी रहना चाहिए। पूरा सूखा हुआ निकल जाए तो काफ़ी ख़राब सॉल्वेंट होता है। इसके नीचे इसकी डेट, प्राइस सब कुछ लिखी होती है। अलग-अलग प्राइस में आपको आपके शहर में मिल जाएगी। इस प्रकार ये देखिए, आपको डेट ज़्यादा पुरानी नहीं लेनी है, इसके नीचे डेट लिखी होती है या इसके साइड में जैसे इस पे लिखी हुई है, तो आप जितनी पुरानी ब्रांडिंग के पुरानी डेट से लोगे तो जितनी ख़राब आएगी, इसलिए लेटेस्ट डेट की आपको लेनी चाहिए। ये महत्वपूर्ण चीज़ है क्योंकि पाइप के और सॉल्वेंट का उपयोग आप इन सब सामानों को चिपकाने के लिए किया जाता है, क्योंकि अगर आपको सॉल्वेंट ख़राब निकली और लीकेजिंग हुआ तो आपको सारी टाइल्स तोड़नी पड़ती है और सारा पाइप ख़राब हो जाता है। तो इसलिए आप सॉल्वेंट अच्छे ब्रांड के और अच्छी चीज़ का लीजिए जिससे आपको बाद में समस्या ना हो, क्योंकि सॉल्वेंट ही महत्वपूर्ण उपयोग है। और गाइस वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो यहीं तक है, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और शेयर करिए। और हमारा चैनल है plumber dost, इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को आप दबा दीजिए जिससे आपको आने वाली वीडियो का पता चल जाए। Thank you guys watching my video.